हेलो एवरीवन, जय हिंद। जल्दी से फटाफट से जितने बच्चे कनेक्ट हो जाइए, क्योंकि आज यहाँ पर जो है 3 जनवरी है 2021 की, और यहाँ पर जो है आज हम करंट अफेयर quiz की जो रिवीजन सेक्शन है बेसिकली आज लेकर के आ चुके हैं, क्योंकि आज संडे है और संडे को हमारा जो है रिवीजन जो सेक्शन होता है वो यहाँ पर जो है लिया जाता है। रिवीजन, वीकली रिवीजन बेसिकली जो होता है यहाँ पर आ, कह सकते हैं इसको यहाँ पर जो हम लोग यहाँ पर करते हैं संडे के दिन। और आज संडे है बेसिकली 3 जनवरी है यहाँ पर। और यहाँ पर जो जितने भी क्वेश्चंस है मैं लेकर के आया हूँ वो सारे क्वेश्चंस जो है आपको पिछले जो वीक के होंगे, जो पिछले सप्ताह के होंगे वो, और सारे क्वेश्चंस आपको यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस है वो आपको यहाँ पर जो भी हमने लास्ट वीक कराए थे वो आपको यहाँ पे सारे क्वेश्चंस मिलेंगे देखने को। तो यहाँ पर जल्दी से जितने बच्चे फटाफट से कनेक्ट हो जाइए, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सेशन होने वाला है आप सभी के लिए। और बेसिकली जिन बच्चों का अगर सेशन कोई भी छूट चुका है किसी भी दिन का, लास्ट वीक में किसी भी दिन का, तो यहाँ पर सारा कवर हो जाएगा। लगभग सारे क्वेश्चंस मैं यहाँ पर लेकर के आया हूँ और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, बहुत सारा नॉलेज क्विज क्विज के साथ में यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो जितने बच्चे जल्दी से फटाफट से कनेक्ट होते जाइए। चलिए, बहुत सारे बच्चे यहाँ पे जुड़ रहे हैं, सभी को जय हिंद। वीडियो, इस वीडियो को यहाँ पर कह सकते हैं सेशन को हम लोग शुरू करते हैं। उससे पहले मैं बता दूं कि मैं हूं दीपेश और आप सभी का स्वागत करते हैं army and government tayari चैनल में, जो कि अनअकैडमी का एक पार्ट है। और यहाँ पर अगर आप Indian army, navy, airforce, banking, SSC, railway, UPSC, PSC या फिर किसी भी डिफेंस जॉब, चाहे एफकैट हो, एनडीए हो, सीडीएस हो, अगर आप उसकी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी के साथ जुड़ करके अपनी तैयारी कर सकते हैं। जब भी आप अनअकैडमी पर Subscription लेते हैं तो आप यहाँ पर DRS10 code का यूज जरूर करें। जब भी आप DRS10 code का यूज करेंगे आपको 10% यानी 10% का जो डिस्काउंट है वो यहाँ पर मिल जाएगा इस कोड को यूज करने पर। चाहे कोई सा भी Subscription ले, चाहे कोई सा भी कोर्स का अगर आप इनरोलमेंट करते हैं, आप इस कोड को यूज कर सकते हैं, आपको यहाँ पे 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। और यहाँ पे जो बेसिकली मैं जितने भी क्वेश्चंस लेकर के आया हूँ वो यहाँ पर जो है पूरे करंट अफेयर quiz के तौर पे है। क्विज यहाँ पर मिलेगा आपको। और जो कह सकते हैं बेसिकली जो 28 दिसंबर से लेकर के 3 जनवरी जो है यहाँ पर वो सारे यहाँ पर जो है हर दिन के जितने भी क्विज हमने कराए हैं सारे क्वेश्चन यहाँ पे मिलेंगे। आप हर एक क्वेश्चन का अगर किसी भी डिटेल देखना चाहते हैं तो आप जाकर के हमारी जो प्लेलिस्ट है वहाँ पर जाकर के आप सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। सारा वहाँ पर आपको डिटेल वाइज कब हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए इस सेशन को शुरू करते हैं। यहाँ पे सारे क्वेश्चन आपको क्विज के तौर पे मिलेंगे, हर एक क्वेश्चन में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हर एक क्वेश्चन में आपको लगभग 10 सेकंड का टाइम भी मिल जाएगा। चलिए, तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर है, Recently, industry, uh, Reliance Industry Limited has entered into a def definitive agreement to acquire 50% share of IMG Group company. What is the name of that company? तो यहाँ पर रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड जो है अभी 50% शेयर खरीदने वाली है आईएमजी ग्रुप कंपनी का। तो आपको बताना है कि कौन सा आईएमजी ग्रुप कंपनी को वो खरीदने वाली है। चार ऑप्शन है यहाँ पर, जो भी आपको ऑप्शन सही लगता है बिल्कुल आप अपना कमेंट कर सकते हैं। तो जल्दी से फटाफट से अपना आंसर कमेंट करते जाएं।
और बिल्कुल जब भी आप अपना आंसर करें तो यहाँ पर जो है जो भी आपको आंसर लगता हो आप अपना आंसर दे सकते हैं, हर एक क्वेश्चन अपना आंसर कमेंट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कितने बच्चों का सही आंसर आता है, कितने बच्चे सही आंसर कर पाते हैं। तो जल्दी से फटाफट से अपना आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है, बहुत सारे बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं। बिल्कुल आप अपना आंसर दे सकते हैं, हर एक क्वेश्चन में अपना आंसर कमेंट कर सकते हैं। और इसका सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा। आई एम जी आर जो है यहाँ पर इस कंपनी को यहाँ पर जो है 50% ये एक्वायर करने वाली है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन यहाँ पर जो है दूसरा क्वेश्चन है, in which state the Indian coast guard patrol ship Sujit has launch. तो किस राज्य में जो है अभी Indian coast guard patrol ship जो है सुजीत उसको अभी शुरू किया गया है, लॉन्च किया गया है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो बहुत सारे बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं, आप बिल्कुल हर एक क्वेश्चन में कमेंट कर सकते हैं, हर एक क्वेश्चन में अपना आंसर दे सकते हैं। और सभी में बेसिकली आपको जो चार ऑप्शन मिलते हैं, जो भी आपको ऑप्शन सही लगता हो ए बी सी डी, आप उसमें अपना आंसर दे सकते हैं। लेकिन याद रहे कि आज जो है वीकली रिवीजन चल रहा है, संडे का दिन है, तो संडे को हम लोग बेसिकली वीकली रिवीजन करते हैं। जो भी हमने जो है मंडे से लेकर सैटरडे तक जितने भी क्वेश्चन कराए थे आपको सारा यहाँ पर जो है क्वेश्चन लगभग कराया जाता है। तो जितने बच्चों ने अगर क्लासेस लिया होगा सभी को लगभग आंसर पता होगा। और बेसिकली यहाँ पर जो है जो लोग वहाँ पर क्लास लेते भी है डेली, तो अगर उनसे कोई क्वेश्चन या फिर भूल जाते हैं या फिर उनसे निकल जाता है माइंड से, तो यहाँ पर एक बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन होता है कि आप जो है यहाँ पर पार्टिसिपेट करके अपना देख सकते हैं कि आपने कितना यहाँ पर याद किया या फिर कितना आपको आता है और कितना आपको और मेहनत करनी है, या फिर जो जो क्वेश्चन निकल गया उसको आप फिर से रिवाइज भी कर सकते हैं। और किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको जानना होगा कि क्या हुआ कैसे हुआ डिटेल में, तो आप उसके लिए हमारे प्रीवियस जो सेक्शन है उसको प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। चलिए तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आ चुका है, बहुत सारे बच्चों ने अपना आंसर दिया है। ऑप्शन डी यहाँ पर सही है, गोवा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर जो है अगला है, recently union transport minister laid the foundation stone for highway project worth 8341 crore in which of the following Indian state. तो यहाँ पर जो है अभी यहाँ पर जो यूनियन ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर है उन्होंने अभी आधारशिला रखा है हाईवे प्रोजेक्ट का, जो कि लगभग यहाँ पे 8000 करोड़ का है। तो किस राज्य में रखा गया इसको आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पर, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
तो जल्दी से फटाफट से अपना आंसर कमेंट करते जाए, जो भी आपको ऑप्शन सही लग रहा हो, जो भी आपको आंसर आता हो। और बेसिकली यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन है आप हर एक क्वेश्चन अपना आंसर कमेंट कर सकते हैं, हर एक क्वेश्चन में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपना आंसर यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं। और किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट लगता है कि ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, पूरा डिटेल में अगर इन्फॉर्मेशन लेनी है तो आप जो है हमारे प्रीवियस जितनी भी हमने जो अभी क्लासेस ली है, अगर पिछले अगर आप वीक के देखेंगे तो वहां पे हमने सारे क्वेश्चन को डिटेल में कराया है, तो आप वहां पर जो है उस सेशन को जरूर से देख लें। प्लेलिस्ट में आपको वहाँ पे पूरा, वहाँ पे जो करंट अफेयर क्विज का सेक्शन आता है हमारा शाम आठ बजे का, वहाँ पे आपको पूरा मिल जाएगा इन्फॉर्मेशन। चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों ने अपना आंसर दे दिया, बहुत सारे बच्चों का आंसर आ रहा है। सही आंसर है ऑप्शन बी राजस्थान, यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बहुत सारे बच्चों ने अपना आंसर यहाँ पे दिया है और बहुत सारे बच्चों का आंसर यहाँ पर सही भी है, बहुत सारे बच्चे अलग अलग आंसर भी दे रहे हैं। बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन। क्वेश्चन यहाँ पर जो अगला है, how many company has signed MOU with sixty one thousand crore with Maharashtra government under magnetic Maharashtra 2.0 initiative. तो अभी आपको यहाँ पर बताना है कि महा, जो महाराष्ट्र की गवर्नमेंट है, महाराष्ट्र की जो सरकार है, उसके साथ जो है कितने लोगों, कितने जो कंपनी है उन्होंने एमओयू साइन किया है मैग्नेटिक महाराष्ट्र 2.0 इनिशिएटिव के तहत। चार ऑप्शन है यहाँ पर, कितनी कंपनी ने किया आपको बताना है। जल्दी से फटाफट से अपना आंसर कमेंट करते जाएं। और बिल्कुल आप जो है हमारे जितने भी क्वेश्चंस है, अगर आप किसी का भी डिटेल जाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। एक बच्चे का यहाँ पे कहना है कि प्लेलिस्ट उन्हें नहीं मिल रहा है, तो अगर आप इस कह सकते हैं, अगर आप चैनल पे विजिट करते हैं, जब चैनल के बगल में अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे सारा वहाँ पे वीडियोस और उसी के बगल में प्लेलिस्ट का सेक्शन मिलेगा। तो वहाँ पर अगर आप जाएंगे तो पूरा वहाँ पे जो करंट अफेयर क्विज होता है आठ बजे वाला शाम का, उसमें आपको जाना है, वहां पे आपको पूरा वहां पर मिल जाएगा डे बाय डे का। चलिए, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए यहाँ पर सही हो जाएगा। 25 कंपनी ने यहाँ पर किया था, ऑप्शन ए यहाँ पर सही है। बहुत सारे बच्चों ने सही आंसर दिया है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who among the following has been appointed as a chairman of the Indian Selection Committee by BCCI? तो बीसीआई, बीसीसीआई के इंडियन सिलेक्शन कमेटी के नए अध्यक्ष किसे बनाया गया आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पर, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। किसे अभी बनाया गया है नया अध्यक्ष? तो जल्दी से फटाफट से जितने बच्चे हैं यहाँ पे अपना आंसर देते जाएं। तो देखते हैं किस बच्चे का यहाँ पे आंसर आता है, कितने बच्चे इस बार सही आंसर कर पाते हैं। सारे क्वेश्चन हमने करा रखे, सारे क्वेश्चन पे हमने डिटेल में चर्चा की है। तो जल्दी से फटाफट से जो भी आपको आंसर लग रहा हो, जितने बच्चे कनेक्टेड है अपना आंसर देते जाएं।
चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आ रहा है, बहुत सारे बच्चों का आंसर यहाँ पे अलग अलग है, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे बच्चों का ऑप्शन बी भी आ रहा है, तो बी बिल्कुल नहीं है, यहाँ पर सही आंसर है ऑप्शन ए होगा, चेतन शर्मा यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन, यहाँ पर जो है which government has inaugurated the first fruits portal in their state? तो किस सरकार ने जो है अभी अपने राज्य में पहला फ्रूट पोर्टल जो है, फ्रूट्स पोर्टल उसको शुरू किया है? तो आपको बताना है, यहाँ पर चार ऑप्शन है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चे जो है पार्टिसिपेट कर रहे हैं, बहुत सारे बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं, तो बिल्कुल आप अपना आंसर हर एक क्वेश्चन में कमेंट कर सकते हैं, हर एक क्वेश्चन में अपना आंसर दे सकते हैं। ज़्यादातर लोग जो डेली क्लासेस अगर लेते हैं, डेली सेशन अगर आप देखते हैं तो आपको आंसर बिल्कुल पता होगा, लेकिन बहुत सारे बच्चे नए नए ज्वाइन करते हैं तो अगर उनको नहीं पता तो आप हर एक क्वेश्चन का जो डिटेल है, हर एक क्वेश्चन का अगर आप जाना चाहते हैं क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, किसी भी क्वेश्चन में प्लीज आप जो यहाँ पर जो प्लेलिस्ट है उस पर जाके विजिट करें। प्लेलिस्ट में आपको करंट अफेयर क्विज शाम के आठ बजे वाला मिलेगा, उसमें आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा हर एक क्वेश्चन का। चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों ने अपना आंसर देना शुरू कर दिया है, बहुत सारे बच्चों का आंसर यहाँ पे आ चुका है। ऑप्शन सी यहाँ पर सही है, कर्नाटका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who among the following has been honored with Lifetime Achievement Award by New Jersey Senate and General Assembly? तो यहाँ पर जो है बेसिकली अभी लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जो है यहाँ पर सम्मानित किया गया है New Jersey Senate and General Assembly के द्वारा। तो किसे किया गया आपको बताना है, चार ऑप्शन है यहाँ पर ए बी सी डी। देखते हैं इस बार किस बच्चे का, कितने बच्चों का सही आंसर यहाँ पर आता है। तो जल्दी से फटाफट से जितने बच्चे अपना आंसर देते जाएं, कमेंट करते जाएं। और क्विक रिवीजन होगा यहाँ पर, ये जो रिवीजन सेक्शन है वीकली रिवीजन चल रहा है, तो आपको यहाँ पर जो है अगर आप किसी भी सेशन को मिस कर चुके हैं या फिर पूरे वीक का क्विक रिवीजन हो जाएगा, आप इसे पूरा देखेंगे तो आपका रिवीजन भी साथ ही साथ यहाँ पर होते जाएगा। चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आ गया है, बहुत सारे बच्चों ने इस बार सही आंसर दिया है। ऑप्शन है यहाँ पर बी बिल्कुल सही है, धर्मेंद्र को यहाँ पर जो है बेसिकली ये लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन यहाँ पर जो है who has been appointed as a new DGP in Andaman and Nicobar? तो अंडमान एंड निकोबार के जो नए डीजीपी है किसे नियुक्त किया गया है आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पर, तो जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
तो देखते हैं कितने बच्चों का सही आंसर आता है, कितने बच्चे सही आंसर कर पाते हैं। जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं जो भी आपको आंसर सही लग रहा है। चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है। सही आंसर मैं बता, बेसिकली बताता चलूँ तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही है, सत्येंद्र गर्ग यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन यहाँ पर, Which of the following has been conferred excellence in the prestigious CIIITC Sustainability Award 2020 in corporation, incorporate social responsibility domain? तो यहाँ पर जो है किसे जो है अभी CIIITC Sustainability Award 2020 में जो है यहाँ पर एक्सीलेंस यहाँ पर कह सकते हैं अवार्ड से सम्मानित किया गया है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी डोमेन के तहत। चार ऑप्शन है यहाँ पर, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। तो जल्दी से फटाफट से अपना आंसर कमेंट करते जाएं, जो भी आपको आंसर सही लग रहा हो, जो भी आपको आंसर, जो भी आपको ऑप्शन सही लगता है, बिल्कुल आप अपना आंसर हर एक क्वेश्चन में कमेंट कर सकते हैं, हर एक क्वेश्चन में अपना आंसर दे सकते हैं और बेसिकली चेक कर सकते हैं कि आपको कितना याद है या फिर कितना आता है, क्योंकि रिवीजन सेक्शन है संडे की, तो यहाँ पर आपको यहाँ पर चेक करना होगा कि कितना आपको आंसर सही आ रहा है और कितना आपको और मेहनत करने की जरूरत है। चलिए, तो बहुत सारे बच्चों का आंसर यहाँ पे आ चुका है। सही आंसर है ऑप्शन सी यहाँ पर national thermal power corporation limited यहाँ पर सही हो जाएगा। शॉर्ट फॉर्म अगर यहाँ पे देखेंगे तो एनटीपीसी यहाँ पर जो है ये यहाँ पर क्वेश्चन में अगर ये भी आता है तो आपको एनटीपीसी या फिर national thermal power corporation limited जो है सही आंसर हो जाता है। बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन की। At which place India has set coastal radar station to expand the area under CSN? तो यहाँ पर बेसिकली आपको बताना है कि किस जगह पर जो है अभी कोस्टल रेडार स्टेशन को यहाँ पर बैठाया जा रहा है, सेट किया जा रहा है, ताकि जो सी एस एन एरिया है उसको और बढ़ाया जा सके। तो ऑप्शन यहाँ पे चार है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं कि किस तीन जगह बेसिकली बैठाया जा रहा है। बहुत सारे बच्चों को अभी भी कंफ्यूजन है कि प्लेलिस्ट कहाँ मिलेगा, तो मैं बेसिकली बता दूं कि इसी वीडियो के अगर आप नीचे जाएंगे तो वहाँ पर डिस्क्रिप्शन का जो सेशन होता है, डिस्क्रिप्शन का जो सेक्शन होता है, उस सेक्शन में आपको वहां पर मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में आपको सारा वहां पर लिंक मिल जाएगा, प्रोवाइडेड है लिंक प्लेलिस्ट का, वहां से आप जो प्रीवियस जितने भी सेशन है उसे भी देख सकते हैं और पूरा डिटेल में जानकारी भी ले सकते हैं। चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है। सही आंसर इसका बेसिकली ऑप्शन सी है, मालदीव्स, म्यांमार और बांग्लादेश इसका आंसर सही हो जाएगा।
बात करते हैं अगले क्वेश्चन। अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर, two person died and several took ill in the major gas leak at the Indian Farmers Fertilizer Cooperative Limited unit at Prayagraj. Which of the following gas was cause of the this accident? तो यहाँ पर बेसिकली अभी जो है दो लोगों की जान चली गई और बहुत सारे लोग यहाँ पर बीमार हो गए। अभी एक जो कह सकते हैं गैस लीक हुआ था यहाँ पर I F F C O में, तो यहाँ पर बेसिकली बताना है कौन सा गैस वहां पर लीक हुआ था। चार ऑप्शन है यहाँ पर, तो आप बिल्कुल अपना आंसर कमेंट कर सकते हैं जो भी आपको आंसर सही लग रहा हो। तो जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है, बहुत सारे बच्चों ने अपना आंसर देना शुरू कर दिया है। और इसका सही आंसर मैं बेसिकली बता चलूँ तो यहाँ पर जो ऑप्शन बी होगा यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, अमोनिया यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो अगला जो क्वेश्चन यहाँ पर आया है, which company has have signed MOU for joint mineral exploration across India. तो किस कंपनी ने जो है अभी यहाँ पर ज्वाइंट मिनरल कॉर्पोरेशन जो है उसके साथ यहाँ पे एमओयू साइन किया है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है यहाँ पे चार है, बिल्कुल आप अपना आंसर कमेंट करते जाएं जो भी आपको आंसर सही लग रहा हो। और मैं यहाँ पे देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे जो अभी भी आंसर दे रहे हैं, तो बहुत सारे बच्चों का आंसर जो है वो अलग-अलग आ रहा है। तो अब मैं फिर से कहना चाहता हूँ कि जो अगर आपसे एक सेशन मिस हो चुका है तो आप बिल्कुल प्रीवियस सेशन को भी देख लें, क्योंकि वहाँ पे आपको डिटेल में जानकारी मिल जाएगी हर एक क्वेश्चन की और बहुत सारा वहाँ पे इन्फॉर्मेशन भी मिल जाता है साथ ही साथ। तो वो आप उस सेशन को मिस ना करें, उसको भी देखते जाएँ और ताकि आपसे कभी भी गलती नहीं होगी। यहाँ पर बेसिकली वहाँ पर भी क्विज मिलता है, यहाँ पर जो रिवीजन हो जाता है, तो एक बेसिकली करंट अफेयर का एक बहुत ही कह सकते हैं शानदार आपको कॉन्सेप्ट मिल जाएगा। आपको जो है वो भूलने का आपका चांस जो है बहुत कम हो जाएगा, गलती होने का चांसेस तो ना के बराबर ही हो जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सेशन होता है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर बेसिकली मैं बताता चलूँ तो यहाँ पर जो है ऑप्शन बी जो है यहाँ पर सही हो जाएगा, N M D C and M E C L, तो यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन की। तो यहाँ पर एक बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि इसका फुल फॉर्म क्या होगा। तो बेसिकली मैं बताता चलूँ कि अगर आपको किसी का फुल फॉर्म जानना है, किसी का डिटेल जानना है, तो मैं बार बार इसीलिए कह रहा हूँ कि आप जो है प्लेलिस्ट में जाकर के जरूर से हमारा प्रीवियस सेशन देख लें, उसमें सारे क्वेश्चन हमने डिटेल में करा रखे पहले से ही। बात करते हैं अगले question, good governance day is observed every year on. तो यहाँ पर गुड गवर्नेंस डे जो है हर साल किस दिन मनाया जाता है आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
तो किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट लगता है किसी भी चीज़ का अगर फुल फॉर्म या फिर कोई भी चीज़ अगर उसके बारे में जानना है डिटेल में, तो इसलिए मैं बार बार कहता हूं कि आप जो है हमारा डेली सेशन जो आता है आठ बजे शाम वाला, वो जो मंडे से सैटरडे चलता है उसमें आप देख सकते हैं। और बेसिकली आज जो है रिवीजन सेक्शन है संडे को, तो यहाँ पर आपको जो है शॉर्ट में यहाँ पर जो रिवीजन क्विक रिवीजन कराया जाएगा, तो वहां पे आप जाकर के देख सकते हैं कोई भी क्वेश्चन को डिटेल में। चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, 25 दिसंबर यानी 25 दिसंबर इसका सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन, यहाँ पर जो क्वेश्चन है, at which place Indian team Indian men's hockey team has finished is FIH 2020। तो यहाँ पर कौन से स्थान पे जो है इंडियन हॉकी जो मेन के टीम है वहां पर 2020 को फिनिश की है, किस प्लेस पर? चार ऑप्शन है यहाँ पर, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है, बहुत सारे बच्चों ने अपना आंसर दे दिया है लगभग, और इसका सही आंसर यहाँ पर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी। यहाँ पर फोर्थ प्लेस पे यहाँ पे जो है एंड किया है, तो ऑप्शन बी सही है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Nation paid tribute to Pandit Madan Mohan Malviya on his birth anniversary. He was post posthumously conferred with Bharat Ratna in. तो यहाँ पर जो बेसिकली मदन मोहन मालवीय को यहाँ पर जो है कह सकते हैं श्रद्धांजलि दिया गया उनके वर्षगांठ वर्ष कह सकते हैं वर्षगांठ पर। तो बेसिकली आपको बताना है कि उनको जो है भारत रत्न मरणोपरांत कब दिया गया था। चार ऑप्शन है यहाँ पर, किस साल मिला था आपको बताना है भारत रत्न। जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो अब बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आ रहा है, बहुत सारे बच्चे अपना सही आंसर भी दे रहे हैं। ऑप्शन डी जिन बच्चों ने किया बिल्कुल आपका आंसर सही है। 2014 यानी कि 2040 में ये बेसिक 14 में जो है ये सम्मानित किया गया था इनको। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो क्वेश्चन यहाँ पर है which company has reserve the defence receive the defence manufacturing hub green channel status from defence ministry. तो किस कंपनी को बेसिकली जो है अभी ग्रीन चैनल स्टेटस दिया गया है डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा? तो चार ऑप्शन है यहाँ पर, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो गया है। बिल्कुल जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। ऑप्शन ए यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। जिन बच्चों ने ऑप्शन ए किया बिल्कुल आपका आंसर सही है। लार्सन एंड टॉब्रो यहाँ पे सही आंसर हो जाता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो अगला जो क्वेश्चन है, recently India has added Tsho Kar wetland complex to the Ramsar site. Tsho Kar wetland complex in, basically आपको बताना है कि अभी जो है टसोकार को जो है वेटलैंड कॉम्प्लेक्स जो है बेसिकली उसको अभी रामसर साइट में शामिल किया गया है। तो टसोकार वेटलैंड कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है, किस जगह पे, आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पर, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो बहुत सारे बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं, बहुत सारे बच्चे अपना आंसर कमेंट कर रहे हैं, तो बिल्कुल आप अपना आंसर कमेंट कर सकते हैं हर एक क्वेश्चन में। और किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको डिटेल में जानना है कि क्यों हुआ, कैसे हुआ, किसी भी चीज़ के बारे में अगर डिटेल में जाननी है अगर कोई भी क्वेश्चन को, तो आप जो है हमारा जो सेशन आता है डेली जो करंट अफेयर का, तो उस करंट अफेयर क्विज का बेसिकली, तो उसमें आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मिल जाता है जो शाम के आठ बजे आता है। तो प्लेलिस्ट में आप जाकर के अगर देखेंगे तो पूरा इन्फॉर्मेशन वहाँ पे आप देख सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे अभी जो है न्यू ज्वाइन करते हैं तो उन्हें पता नहीं होता। तो आज बेसिकली यहाँ पर रिविजन सेक्शन है, पूरी इन्फॉर्मेशन आप वहाँ पर ले सकते हैं। चलिए, यहाँ पे बहुत ही बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है। सही आंसर यहाँ पे बेसिकली बताता चलूँ तो ऑप्शन ए है लद्दाख, यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो क्वेश्चन अगला है, which organisation has launched COVID nineteen vaccine market dashboard. तो किस संगठन ने अभी जो है को, COVID nineteen vaccine market dashboard को शुरू किया है? चार ऑप्शन है यहाँ पर, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो इसका सही आंसर यहाँ पर जो है ऑप्शन बी है, और जिन बच्चों ने ऑप्शन बी किया है यूनिसेफ यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन की, which of the following bank has topped the B F S I movers and shakers 2020 report by विजिकी। तो अभी जो है विजिकी द्वारा जो है B S F I B S B F S I mover and shaker 2020 report जारी किया गया था, उसमें कौन सा बैंक सर्वश्रेष्ठ आया आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पर, तो जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए, तो यहाँ पर जो सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा वो यहाँ पर ऑप्शन जो है यहाँ पर डी हो जाएगा। तो जिन बच्चों ने ऑप्शन डी किया है एचडीएफसी बैंक, वो यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला जो क्वेश्चन है, who has won golden foot award in 2020। तो किसे जो है अभी गोल्डन फुट अवार्ड से सम्मानित किया गया है 2020 में, आपको बताना है। यहाँ पे चार ऑप्शन है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पर जो सही आंसर इसका हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, यहाँ पर क्रिस्टियानो रोनाल्डो यहाँ पर जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो जिन बच्चों ने डी किया बिल्कुल सही है आपका आंसर। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently FIFA has cancelled under 17 and under 20 World Cup. These World Cup will now be played in 2023. Which of the following country will host the under 20 edition? तो यहाँ पे अभी फीफा ने जो है अंडर 17 और अंडर 20 का जो वर्ल्ड कप है उसको अभी कैंसिल कर दिया है और ये जो है 2023 में यानी कि 2000 जो तेईस है उसमें खेला जाएगा बेसिकली। तो आपको बताना है कि 2000 जो अंडर 20 है उसकी मेजबानी कौन करेगा 2023 में। चार ऑप्शन है, किस देश का यहाँ पे नाम यहाँ पे आएगा आपको बताना है, किस कौन सा देश उसको होस्ट करेगा, मेजबानी करेगा। जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो इसका जो सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, इंडोनेशिया यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। तो जिन बच्चों ने ऑप्शन सी किया बिल्कुल सही है। यहाँ पर अगला जो क्वेश्चन है, Which state government has approved the official language amendment bill for making official language of the state? तो किस राज्य सरकार ने जो है अभी ऑफिशियल लैंग्वेज अमेंडमेंट बिल को जो है यहाँ पर मंजूरी दे दिया है ताकि जो ऑफिशियल लैंग्वेज है उस राज्य का वो उसको बनाया जा सके। तो चार ऑप्शन है, किस राज्य ने किया है आपको बताना है। जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, असम यहाँ पर सही आंसर है। असम ने अभी इसको अमेंड किया है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन। क्वेश्चन यहाँ पर जो अगला है, from IPL 2022 the number of teams in IPL will be increase to. तो यहाँ पर जो है 2022 आईपीएल में जो है कितना नंबर जो है यहाँ पर आईपीएल टीम का हो जाएगा आपको बताना है, कितना जो नंबर बढ़ जाएगा, कौन कितना आईपीएल टीम वहां पर खेलेंगे। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
तो जल्दी से फटाफट से अपना आंसर कमेंट करते जाएं, जितने बच्चे कनेक्टेड है देखते हैं कितने बच्चों का सही आंसर यहाँ पर आता है। चलिए तो यहाँ पर जो बहुत सारे बच्चों का आंसर आ गया है, ऑप्शन बी यहाँ पर सही है, दस यहाँ पर टेन जो है यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। टेन टीम्स यहाँ पर टोटली खेलेंगे। बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन की, which bank has ranked first in UPI transaction. तो यूपीआई ट्रांजैक्शन के मामले में कौन सा बैंक जो है पहले स्थान पे आया है? चार ऑप्शन है यहाँ पर, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, एसबीआई यहाँ पर सही हो जाएगा, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री Jan Arogya Yojana has completed how many number of treatment across the country till 24 December 2020। तो 2000 कह सकते हैं 2020 में 24 दिसंबर तक पूरे भारत में कितने लोगों का इलाज प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत किया गया? चार ऑप्शन है यहाँ पर, कितने लोगों का ट्रीटमेंट वो आपको बताना है, इलाज हुआ। जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, 1.5 करोड़ यानी कि लगभग डेढ़ करोड़ लोगों का यहाँ पर इलाज हुआ है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, on which year India will host global media and film summit. तो कौन से साल जो है यहाँ पर भारत जो है global media and film summit को की मेजबानी करने वाला है? तो चार ऑप्शन है यहाँ पर, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो यहाँ पे जो बहुत सारे बच्चों का आंसर आ चुका है, ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा, यहाँ पर 2021 यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो अगला जो क्वेश्चन है, in December which country has published new rules for reviewing foreign investment on national security ground. तो यहाँ पर किस आ, कह सकते हैं देश ने जो है अभी नेशनल सिक्योरिटी ग्राउंड के ऊपर या फिर जो नेशनल सिक्योरिटी है उस पर फॉरेन इन्वेस्टमेंट को कह सकते हैं करने के लिए जो जो कंपनी करेगी, जो भी जो कंट्री करेगी उसको रिव्यू करेगी यहाँ पर बेसिकली। तो कौन से जो देश है इसने ये नियम अभी जो है बनाया है? तो चार ऑप्शन है यहाँ पे, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आ चुका है। ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा, चाइना यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। In which state IAS Aditya Nath Das is appointed as the new chief secretary. तो किस राज्य के जो है यहाँ पर न्यू चीफ सेक्रेटरी जो है बनाए गए हैं आईएएस आदित्य नाथ दास को। चार ऑप्शन है, आपको बताना है। जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। और बेसिकली मैं बता चलूँ तो यहाँ पर जितने बच्चे यहाँ पे कनेक्टेड है, आप हर एक क्वेश्चन का डिटेल में अगर आप आंसर लेना चाहते हैं तो आप जो डेली सेशन आता है उसको देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में भी आपको वहाँ पर इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। और यहाँ पे आज जो है बेसिकली क्विक रिवीजन सेक्शन चल रहा है, यहाँ पर रिवीजन चल रहा है, वीकली रिवीजन है। तो अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप वहाँ पर चेक कर सकते हैं, जो हमारा डेली सेशन आता है शाम के आठ बजे वाला। तो जल्दी से फटाफट से जितने बच्चे कनेक्टेड अपना आंसर देते जाएं। चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, यहाँ पर आंध्र प्रदेश सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला जो क्वेश्चन है, recently Bangladesh has finalised a purchase of how many tons of rice from National Agriculture Cooperative Marketing Federation of India Limited. तो यहाँ पे जो है बांग्लादेश जो है वो National Agriculture Cooperative Market Federation जो भारत की है उससे कितना टन जो राइस है वो लेने की यहाँ पर घोषणा की या फिर कितना टन वो खरीदने वाली है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, कितना वो राइस लेगी आपको बताना है, चावल कितना खरीदेगी। जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी। यहाँ पे लगभग one lakh fifty thousand ton जो है यहाँ पर, डेढ़ लाख टन जो है यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला जो क्वेश्चन है, who has been appointed as the new president of ASSOCHAM. तो एसोचम के जो यहाँ पे नए प्रेसिडेंट, नए अध्यक्ष है, किसे चुना गया है, बनाया गया है, आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा बेसिकली ऑप्शन सी हो जाएगा, विनीत अग्रवाल यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला जो क्वेश्चन है, Gita Jayanti 2020 was observed on which day. तो यहाँ पे गीता जयंती 2020 में जो है किस दिन मनाया गया आपको बताना है। चार ऑप्शन है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर है ऑप्शन डी जिन बच्चों ने दिया बिल्कुल सही है, 25 दिसंबर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है which bank signed MOU with IGBC of CII to promote green building initiative. तो किस बैंक ने अभी जो है वो आईजीबीसी के साथ यहाँ पे कह सकते हैं समझौता किया, एमओयू किया है ताकि वो ग्रीन बिल्डिंग इनिशिएटिव को यहाँ पर बढ़ावा दिया जा सके। तो चार ऑप्शन है, किस बैंक ने किया आपको बताना है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे जो ऑप्शन है डी, यहाँ पर एचडीएफसी बैंक बिल्कुल सही हो जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन डी सही है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो अगला जो क्वेश्चन है India's first indigenous vaccine against pneumonia has been developed by. तो यहाँ पे भारत का पहला स्वदेशी वैक्सीन जो है निमोनिया के लिए बनाया गया है, किसके द्वारा आपको बताना है। यहाँ पे चार ऑप्शन है, तो जल्दी से फटाफट से अपना आंसर जो है कमेंट करते जाएं, जो भी आपको आंसर सही लग रहा हो। चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी। जिन बच्चों ने ऑप्शन सी किया है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, बिल्कुल आंसर यहाँ पर सही है। बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन की, तो अगला जो क्वेश्चन है recently Jan Rasoi canteen to feed the needy at rupees one per plate has been inaugurated in. तो यहाँ पर जो है एक जन रसोई कैंटीन शुरू की गई है जिसमें एक रुपया प्रति प्लेट यहाँ पर जो है भोजन कराया जाएगा जो जरूरतमंद है उनको। तो ये कहाँ पर शुरू किया गया आपको बताना है, चार ऑप्शन है, किस जगह पर हुआ है आपको ये बेसिकली बताना है। चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर है ऑप्शन सी है, दिल्ली में यहाँ पर किया गया है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। और यहाँ पे दिल्ली में जो है गौतम गंभीर जो वहाँ के एमपी है उन्होंने किया है, आपको इसको भी ध्यान रखना होगा। ऐसा नहीं कि वहाँ का सीएम जो है वहाँ के वो नहीं किए हैं, इसको आपको ध्यान रखना होगा कि गौतम गंभीर ने वहाँ पर एमपी है वहाँ के बेसिकली वो, और उन्होंने इसको शुरू किया है। अगला क्वेश्चन है which with which state IIT Madras signed MOU to implement data driven system approach to road safety. तो किस राज्य के साथ आईआईटी मद्रास ने जो है एमओयू साइन किया है ताकि जो डाटा ड्रिवन सिस्टम है, जो अप्रोच है बेसिकली रोड सेफ्टी का, उसको यहाँ पर लागू किया जा सके, इंप्लीमेंट किया जा सके। तो यहाँ पर किस राज्य के साथ बेसिकली ये एमओयू हुआ आपको बताना है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर है ऑप्शन ए है, राजस्थान यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला जो क्वेश्चन है, which of the following state government has launch the mobile application and web portal PR insight. तो किस राज्य सरकार ने जो है अभी पीआर इनसाइट का मोबाइल एप्लीकेशन और वेब पोर्टल जो है उसको शुरू किया है? चार ऑप्शन है यहाँ पर, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है। सही आंसर है ऑप्शन सी पंजाब यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which digital asset management platform launched by NITI Aayog CEO. तो यहाँ पर बेसिकली आपको बताना है कि कौन सा जो डिजिटल एसेट मैनेजमेंट प्लेटफॉर्म है शुरू किया गया है नीति आयोग सीईओ के द्वारा। चार ऑप्शन है यहाँ पर, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, डीजी बॉक्स यहाँ पर शुरू किया गया है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। India's first India's largest hockey stadium will be set up at. तो यहाँ पर जो है भारत का कह सकते हैं सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम कहाँ पर बनेगा? चार ऑप्शन है यहाँ पर, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो गया है और यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन, जिन बच्चों ने बी किया है बिल्कुल आपका आंसर सही होगा, राउरकेला यहाँ पर सही आंसर है, बी आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर, between which two countries the Indian Indian Union Cabinet has approved signing of revised air service agreement. तो किन दो देशों के बीच में जो यहाँ पर इंडियन यूनियन कैबिनेट ने भी मंजूरी दे दी है रिवाइज्ड एयर सर्विस एग्रीमेंट को साइन करने की? चार ऑप्शन है, कौन से देश में दो देशों के बीच में ये कह सकते हैं रिवाइज्ड एयर सर्विस एग्रीमेंट हुआ है, आपको बताना है। फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे जो ऑप्शन सी है वो यहाँ पर सही होगा, अफगानिस्तान और फिलीपींस यहाँ पे सही हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला जो क्वेश्चन है, recently John Edrich passed away, he was, तो जॉन एड्रिच का भी निधन हो गया, वे कौन थे आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर है इसका है वो ऑप्शन बी है, क्रिकेटर यहाँ पे थे, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। The Ministry of Corporate Affairs extended the suspension of Insolvency and Bankruptcy Code till how many month? तो यहाँ पर जो है अभी मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स ने जो है आईबीसी को अभी कुछ महीनों के लिए और यहाँ पे जो सस्पेंशन है उसका बढ़ा दिया है। तो कितने महीनों के लिए बढ़ाया आपको बताना है। चार यहाँ पे ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, यहाँ पर तीन महीनों के लिए और बढ़ाया गया है, ऑप्शन बी सही है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently Shamsur Rahman Farooqui passed away, he was. तो अभी शमसूर रहमान फरूकी का निधन हो गया, वे कौन थे आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी होगा, पोएट यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला जो क्वेश्चन है, which initiative has introduced by the MOEFCC and WCS to protect Great Indian Bustard? तो यहाँ पे बेसिकली जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है उसको बचाने के लिए MOEFCC और WCS ने कौन सा जो पहल है उसको शुरू किया है। चार ऑप्शन है यहाँ पर बेसिकली, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। और बेसिकली आज रिवीजन सेक्शन चल रहा है, तो बिल्कुल आप किसी भी किसी भी क्वेश्चन का अगर आप डिटेल में आंसर जानना चाहते हैं तो आप जो यहाँ पर जो हमने पहले सेशंस लिए हैं उसको देख सकते हैं और वहां पे आपको पूरा डिटेल में आंसर मिल जाएगा। जो डेली जो सेशन आता है वहां पे आपको पूरा आंसर मिल जाएगा डिटेल में लास्ट वीक का। तो यहाँ पे बेसिकली सारे क्वेश्चन जो आप डिटेल में देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। और यहाँ पे अभी क्विक रिविजन चल रहा है, वीकली रिविजन है। इसका सही आंसर बेसिकली मैं बता चलूँ तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही है, फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन की। Boxing Day is observed on which date? तो बॉक्सिंग डे जो है किस दिन मनाया जाता है आपको बताना है। ऑप्शन है यहाँ पे चार, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी 26 दिसंबर, 26 दिसंबर यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which of the following states cabinet recently approved a loan waiver up to 50,000 for 9.07 lakh farmer? तो यहाँ पर जो है किस राज्य सरकार ने जो है अभी पचास हजार तक के जो लोन है, जो ऋण है, उसको माफ करने की घोषणा की है 9 लाख लगभग किसान की। तो यहाँ पे किस राज्य ने किया है आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, जल्दी से फटाफट से अपना आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, इसका सही आंसर ऑप्शन ए होगा, झारखंड यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, which digital forum has was launched by the defence secretary by doctor Ajay Kumar. तो डॉक्टर अजय कुमार के द्वारा यहाँ पर जो है कौन सा डिजिटल फोरम को शुरू किया गया आपको बताना है। चार ऑप्शन है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए डीजीएनसीसी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which of the following is also called brain eating amoeba? तो यहाँ पे बेसिकली आपको बताना है किसे जो है ब्रेन, ब्रेन ईटिंग अमोइबा कहा जाता है। चार ऑप्शन है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी नाइग्लेरिया फॉलेरी, यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which bank has sold entire stake from Cent Bank Home Finance Limited? तो किस बैंक ने जो है अभी अपना पूरा स्टेक जो है अपना बेच दिया है Cent Bank Home Finance Limited से? तो चार ऑप्शन है, किस बैंक ने बेचा है आपको बताना है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option D, Central Bank of India ने अभी बेच दिया है, तो यहाँ पर सही आंसर है डी ऑप्शन। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर, Who among the following will be the youngest mayor in India? तो यहाँ पर जो है कौन जो है सबसे युवा या फिर कह सकते हैं सबसे कम उम्र वाली मेयर बनने वाली है भारत में। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बी हो जाएगा, आर्या राजेंद्रन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which railway becomes the first railway zone to use EOTT system in India? तो कौन सा रेलवे जोन जो है वो EOTT system use करने वाला, इस्तेमाल करने वाला पहला आ, कह सकते हैं जोन बनने वाला है। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है किस जोन का यहाँ पर नाम है सही। जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option A, East Coast Railway यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला जो क्वेश्चन है, recently Anil Nedum Nedumangad passed away, he was. तो अभी जो है यहाँ पर ने, अनिल नेदुमनगढ़ का यहाँ पर निधन हो गया, वे कौन थे आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है। यहाँ पर ऑप्शन डी यहाँ पर सही है, एक्टर थे ये और इनका निधन हो गया है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। How many people have been received the first dose of COVID nineteen vaccine in USA? तो अभी यहाँ पर कोरोना वायरस जो कह सकते हैं उसके लिए कोविड नाइन्टीन वैक्सीन यूएसए में लगाया जा रहा है। कितने लोगों को यहाँ पर पहला डोज मिल चुका है यहाँ पर आपको बताना है अभी तक। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही हो जाएगा, वन मिलियन यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, which of the following city recently organised wear a mask campaign in distribute free mask to public? तो यहाँ पर किस शहर ने जो है अभी वियर अ मास्क कैंपेन को चलाया ताकि जो मास्क है, फ्री मास्क उसको पब्लिक को यहाँ पर दिया जा सके। चार ऑप्शन है, किस राज्य ने किया है, किस शहर ने किया, आपको बताना है। जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, हैदराबाद यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who has become the first women bus driver of Jammu and Kashmir? तो जम्मू और कश्मीर की पहली महिला ड्राइवर जो बस ड्राइवर है कौन बनी है, आपको बताना है। चार ऑप्शन है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। तो जो भी आपको आंसर सही लग रहा है बिल्कुल आप अपना आंसर कमेंट कर सकते हैं। जो भी आपको आंसर सही लग रहा हो, जो भी आपको आंसर पता हो, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आ रहा है, बिल्कुल ऑप्शन यहाँ पे डी सही है, पूजा देवी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently renowned batik artist Yasala Balaiah passed away, batik art is mainly associated with. तो अभी जो है बैटिक आर्टिस्ट यहाँ पे जो यसाला बलैया थे उनका निधन हो गया है। तो आपको बताना है कि बैटिक आर्ट जो है वो किस आ, कह सकते हैं देश से यहाँ पर संबंधित है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। तो देखते हैं कितने बच्चों का सही आंसर आता है। जल्दी से फटाफट से अपना आंसर, जो भी आपको आंसर सही लग रहा हो, अपना आंसर कमेंट करते जाएं। यहाँ पर सही आंसर है बिल्कुल ऑप्शन डी, बहुत सारे बच्चों ने अपना आंसर देना शुरू किया है, इंडोनेशिया यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which two country have signed MOU to boost cooperation in steel sector? तो किन दो देशों ने जो है यहाँ पर अभी एमओयू साइन किया है ताकि जो स्टील सेक्टर है उसमें अपना जो सहयोग है उसको बढ़ाया जा सके। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा option B, India and Japan यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, recently Myanmar's air force has decided to buy two Airbus C A S A C two nine five aircraft from which country to reduce dependence on Chinese armoury. तो यहाँ पे बेसिकली जो है म्यांमार ने अभी दो एयरबस को लेने की घोषणा की है, किस देश से आपको बताना है ताकि जो चाइनीज है, चाइना के ऊपर जो उनका डिपेंडेंसी है उसको कम किया जा सके। तो किस देश से लेना है यहाँ पे आपको, किस देश से लिया जाएगा आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। तो बेसिकली जो लोग यहाँ पे डेली सेशन देखते होंगे उनको आंसर पता होगा, क्योंकि आज जो है रिवीजन सेक्शन चल रहा है, सारे आंसर हमने करा रखे, सारे क्वेश्चन हमने करा रखे, सारा चीज डिटेल में कराया हुआ है, क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, पूरा डिटेल में हमने सारा क्वेश्चन कराया है। तो आप भी अगर मिस कर चुके हैं सेशन तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के पूरा इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। करंट अफेयर क्विज जो आठ बजे शाम को आता है उस प्लेलिस्ट में आपको पूरा आंसर वहां पर मिल जाता है। चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, जॉर्डन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा।
बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, who is the new MD and CEO of Yes Security India Limited. तो यस सिक्योरिटी इंडिया लिमिटेड के नए एमडी और सीईओ किसे बनाया गया है या कौन बने हैं आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, यहाँ पर प्रशांत प्रभाकरन यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, recently which of the following country has adopted the green growth plan to go carbon free by 2050? तो 2050 तक कौन सा देश जो है वो कार्बन फ्री होने के लिए जो है यहाँ पर, अ, जो है ग्रीन, अ, ग्रोथ प्लान को अभी शुरू किया है, अडॉप्ट किया है। तो आपको बताना है कौन सा वो देश है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे सही आंसर है ऑप्शन सी, जापान यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। According to a report by CERN, India economy will, uh, again overtake the UK to become fifth largest economy in which year? तो यहाँ पे जो है अभी एक रिपोर्ट आई है CERN की, उसमें जो है भारत जो है, भारत की जो इकोनॉमी है वो यूके को, आ, यूके से आगे निकल जाएगी, पांचवी सबसे, अ, लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगी। कब तक, कौन से साल तक, ये आपको बताना है। बेसिकली चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर है ऑप्शन डी है, 2025 यहाँ पर जो है सही आंसर हो जाएगा, 2025 तक हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which bank's license has been cancelled by the RBI under section thirty two, uh, 22 of the, uh, Banking Regulation Act 1914? तो अभी जो है, uh, यहाँ पर जो है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1914 के तहत सेक्शन, uh, 22, uh, के तहत बेसिकली आरबीआई ने किस बैंक का लाइसेंस अभी कैंसिल कर दिया है। चार ऑप्शन है यहाँ पर, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर है ऑप्शन डी है, Subhadra local area bank limited सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। INDRA has projected India's GDP growth rate 2021 contract up to what amount? तो यहाँ पर I, INDRA ने अभी यहाँ पे एक रिपोर्ट जारी किया है इंडिया जीडी के उप-, अ, जीडीपी के ऊपर कि वो कितना जो है 2020-21 में घट सकता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, कितना परसेंट यहाँ पे कम होने के अंदाजा लगाया गया आपको बताना है। फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए तो यहाँ पे सही आंसर है ऑप्शन ए 7.8 यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, Which of the following place is organizing the music festival Tansen Samaroh? तो किस जगह पर जो है अभी म्यूजिक फेस्टिवल तानसेन समारोह को ऑर्गेनाइज किया जा रहा है या फिर किया जाएगा? चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा, ग्वालियर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, Who is the new prime minister of the parliament of Romania? तो रोमानिया के जो नए प्रधानमंत्री हैं उनका नाम क्या है आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो यहाँ पे जो सही आंसर है ऑप्शन बी है, फ्लोरिन सीटू यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है Which of the following state cabinet has approved the Dharma Swatantrya religious freedom bill 2020? तो किस आ, कह सकते हैं राज्य ने जो है यहाँ पर या फिर आ, जो है अभी मंजूरी दिया है यहाँ पर धर्मा स्वतंत्रता बिल 2020 की। चार ऑप्शन है, जल्दी से फटाफट से आपको बताना है जो भी आंसर सही लग रहा है। चलिए तो यहाँ पे जो सही आंसर इसका हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी मध्य प्रदेश यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर, Which state government has launched the career portal for their student? तो किस राज्य सरकार ने अभी कैरियर पोर्टल को शुरू किया है अपने जो छात्र हैं, छात्र जितने हैं उनके लिए या फिर छात्रों के लिए। तो बेसिकली यहाँ पे चार ऑप्शन है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। सही आंसर है ऑप्शन डी यहाँ पर ओडिशा बेसिकली सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है North East got its first ever statue of former Prime Minister Atal Bihari Vajpayee installed at zero point of the East West corridor in which district? तो यहाँ पे बेसिकली आपको बताना है कि जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री थे, प्रधानमंत्री यहाँ पर जो थे मिनिस्ट्री बेसिकली प्राइम मिनिस्टर थे अटल बिहारी वाजपेयी, उनका यहाँ पर जो है अभी जो स्टैचू है उनको यहाँ पर लगाया गया है। किस जगह पे आपको बताना है, नॉर्थ ईस्ट में। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए तो यहाँ पे जो सही आंसर है ऑप्शन ए यहाँ पर सही हो जाएगा, कछार यहाँ पर जो है सही आंसर हो जाएगा। चलिए तो बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन की। तो अगला जो क्वेश्चन है, Reliance Industry Limited will build what it claim to be world largest zoo in. तो यहाँ पर रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड जो है दुनिया का सबसे बड़ा जू चिड़ियाघर बनाने वाली है किस जगह पर? चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। तो देखते हैं कितने बच्चों का सही आंसर आता है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो बेसिकली इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, जिन बच्चों ने दिया बिल्कुल सही होगा, गुजरात में यहाँ पर बनने वाला है, ऑप्शन ए सही है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, which mobile application has been launched by the union minister Thawarchand Gehlot. तो यहाँ पर थावरचंद गहलोत ने अभी मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। तो बेसिकली आपको बताना है कौन सा मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं। चलिए यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो गया। ऑप्शन बी यहाँ पर सही है, स्वच्छता अभियान यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है, which of the following country plans to have first nuclear reactor on the moon by end of 2026। तो कौन सा देश जो है अपना आ, कह सकते हैं खुद का जो पहला न्यूक्लियर रिएक्टर जो है चांद पर बेसिकली जो है आ, लाने वाला है 2026 के एंड तक। चार ऑप्शन है, बेसिकली जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। और बेसिकली मैं बता चलूं कि ये जो है रिवीजन सेक्शन क्लास चल रहा है, वीकली रिवीजन सेक्शन क्लास चलता है संडे को। तो जिसके भी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट है, किसी भी क्वेश्चन का अगर आप इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, तो सारे क्वेश्चन हमने डिटेल में पहले ही करा रखे हैं, सारा क्वेश्चन आपको डिटेल में मिल जाएगा। हमारा जो प्लेलिस्ट है उसमें आप अगर जाके देखेंगे तो वहाँ पे हमारा जो पूरा जो सेशन हम लेते हैं उसमें आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर जो डिटेल में मिल जाता है। तो आप उसको चेक कर सकते हैं अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट लगता है या फिर जानना है इन्फॉर्मेशन डिटेल में। बेसिकली आज यहाँ पर रिवीजन सेक्शन चल रहा है, तो जितने बच्चे यहाँ पे नए जुड़े हैं वो उनसे कहना चाहता हूँ कि आप उस सेशन को भी जरूर से देखें जो डेली आता है मंडे टू सैटरडे। चलिए यहाँ पे बात करते हैं इसके सही आंसर की। तो ऑप्शन डी यहाँ पर यूएस सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, in which high court the CJI Sharad Arvind Bobde has inaugurated e Seva Kendra. तो किस हाई कोर्ट में जो है यहाँ पर chief justice of India Arvind जो बोबडे बोबडे हैं उन्होंने जो है बेसिकली ई सेवा केंद्र को शुरू किया है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी त्रिपुरा यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। The OTT Filmfare award 2020 was given recently to which series? तो अभी ओटीटी फिल्म फेयर अवार्ड 2020 यहाँ पर दिया गया, किस सीरीज को यहाँ पर मिला है आपको बताना है, वेब सीरीज को। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पाताल लोक यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, Indian railway PSU rail Vikas Nigam limited has commissioned Marathwada rail coach factory in. Basically अभी जो है भारत, भारतीय रेलवे की जो पीएसयू है रेल विकास निगम लिमिटेड, उसने जो है अभी मराठवाड़ा रेल कोच फैक्ट्री को यहाँ पर कह सकते हैं शुरू किया है, किस जगह पे आपको बताना है। तो इसका सही आंसर यहाँ पे बेसिकली जो हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन सी, यहाँ पर लातूर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, which, uh, under which mission India has sent flood support to Vietnam? तो यहाँ पर जो है किस मिशन के तहत इंडिया ने, भारत ने जो है वियतनाम को जो है कह सकते हैं, अ, फ्लड सपोर्ट यहाँ पर दिया है। चार मिशन है यहाँ पर, जल्दी से आपको बताना है जो आंसर सही यहाँ पर आपको लग रहा है। चलिए तो यहाँ पे सही आंसर है ऑप्शन डी मिशन सागर थ्री यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, recently Amit Shah inaugurated the e office and Tobal multipurpose project Tobal dam in. तो अभी जो है अमित शाह ने यहाँ पर ई ऑफिस और टोबल मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट को शुरू किया है, किस राज्य में आपको बताना है। चार ऑप्शन है, तो देखते हैं कितने बच्चों का सही आंसर आता है। चलिए तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यहाँ पर मणिपुर यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, which public sector company has received the best company promoting sports award 2020? तो किस बेसिकली जो है पब्लिक सेक्टर, अ, जो कंपनी है उसको यहाँ पर जो है best company promoting, uh, sports award 2020 से सम्मानित किया गया है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, बेसिकली आपको बताना है कौन सा आंसर सही होगा। चलिए तो यहाँ पे जो, अ, इसका सही आंसर बेसिकली मैं बताता चलूँ तो यहाँ पे ऑप्शन ए जिन बच्चों ने किया है यहाँ पर airforce sports corporation, uh, uh, control board जो है यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently John Huber also known as Luke Harper, Harper and Brodie Lee passed away, he was. तो यहाँ पे जॉन ह्यूबर का भी निधन हो गया, वे कौन थे आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए तो यहाँ पे सही आंसर है ऑप्शन सी, यहाँ पर रेस, रेसलर थे ये, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, India's first lithium refinery has set up in which state. तो भारत का जो कह सकते हैं पहला लिथियम रिफाइनरी जो है कहाँ पर बनाया जा रहा है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो इसका सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए, यहाँ पर गुजरात में ये होगा, तो ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, Recently, the Ministry of Road Transport and Highway has extended the validity of vehicular document till। तो यहाँ पर जो है अभी Ministry of Road Transport and Highway ने जो है यहाँ पर अभी जितने भी यहाँ पर कह सकते हैं जो व्हीकुलर डॉक्यूमेंट्स है उसको यहाँ पर उसकी जो वैलिडिटी है उसकी जो कह सकते हैं उसको एक्सटेंड कर दिया है, कितने तारीख तक, कब तक। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, which article is related to educational institution of minority only. तो कौन सा आर्टिकल जो है यहाँ पर एजुकेशनल जो इंस्टीट्यूशन है जो माइनॉरिटी है यहाँ पर उनसे रिलेटेड है, यहाँ पे आपको बताना है। चलिए तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, आर्टिकल 30 यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, BMW want roughly every fifth car in sale to be powered by an electric engine by which year compared to about 8% in 2020। तो यहाँ पर BMW चाहती है कि उसका जो हर पांचवा कार आए वो इलेक्ट्रिक इंजन का बना हुआ हो, कौन से साल तक ये चाहती है कि ऐसा हो जाए। चार ऑप्शन है यहाँ पर, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो यहाँ पे सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी 2023 यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, Which of the following Indian uh, state has decided to include the history of Sikh Guru in the school curriculum? तो यहाँ पर जो है कौन सा राज्य जो है अभी उसने यहाँ पर जो है कह सकते हैं निर्णय लिया है यहाँ पर कि जो बच्चों का जो इस कह सकते हैं पाठ्यक्रम है उसमें सिख गुरु की जो इतिहास है उसको शामिल किया जाएगा। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी होगा, उत्तर प्रदेश यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently the tribal area of Johar has earned a tag mini Mahabaleshwar for cultivating. तो यहाँ पर जो है जौहर जो कि एक ट्राइबल एरिया है वहाँ उसको जो है अभी मिनी महाबलेश्वर का टैग मिला है किस चीज की खेती के लिए। चार ऑप्शन है, जो भी आपको आंसर सही लग रहा है जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो यहाँ पे सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए होगा, स्ट्रॉबेरी यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently Sunil Kothari passed away, he was. तो अभी सुनील कोठारी का निधन हो गया, वे कौन थे आपको बताना है। चलिए तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो यहाँ पर सही होगा, वे हिस्टोरियन थे, उनका निधन हो गया, ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, which application and web portal has been launched by the MOHUA Hardeep Singh Puri for management of all GOI state services? तो यहाँ पे हरदीप सिंह पुरी ने जो है यहाँ पर वेब पोर्टल और एप्लीकेशन को लॉन्च किया ताकि जितने भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ई स्टेट सर्विस है उसको मैनेज किया जा सके। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो यहाँ पे जो ऑप्शन डी है वो यहाँ पर सही हो जाएगा, ई संपदा यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which of the following state will take punitive action against owner of vehicles with caste sticker? तो यहाँ पर जो है कौन सा राज्य जो है यहाँ पर आ, कह सकते हैं यहाँ पर जो पनिशमेंट है वो देगा जो भी यहाँ पर जो आ, कह सकते हैं कास्ट स्टिकर लगाता है, कास्ट जाति से रिलेटेड जो स्टिकर लगाता है अपने गाड़ियों के ऊपर या वाहनों के ऊपर। तो कौन सा राज्य करेगा आपको बताना है, जल्दी से फटाफट से देखते हैं किसका सही आंसर सही आता है। चलिए तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो गया है। ऑप्शन सी यहाँ पर सही है, उत्तर प्रदेश यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला जो क्वेश्चन है, who is the author of book title in pursuit of justice and autobiography? तो यहाँ पे बेसिकली आपको बताना है कि इसके जो लेखक है वो कौन है, in pursuit of justice and autobiography के। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा, राजेंद्र सच्चर यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who among who among the following has won the Rachael Heyhoe Flint Award for ICC Female Cricketer of the Decade? तो किसे जो है यहाँ पर, किसने जो है यहाँ पर रेशल हीहो फ्लिंट अवार्ड जो है जीता है आईसीसी फीमेल क्रिकेट जो अवार्ड है उसके तहत। तो चार ऑप्शन है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा, एलिस पेरे यहाँ पर जो है सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। India ranked at which place in the list of countries with most publication of AI from 2015 to 2019? तो यहाँ पर बेसिकली जो भारत का कौन सा स्थान आया है यहाँ पर 2015 से 2019 में एआई पब्लिकेशन सबसे ज्यादा करने की लिस्ट में है। चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, थर्ड यहाँ पर आया है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who is the new chief secretary of Odisha? तो न्यू चीफ ऑफ सेक्रेटरी जो है यहाँ पर आ, कौन बनाए गए हैं ओडिशा के, आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे सही आंसर जो है ऑप्शन सी हो जाएगा, सुरेश चंद्रा महापात्रा बिल्कुल सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Union minister health minister Harshvardhan inaugurated India's first pneumococcal conjugate vaccine. तो यहाँ पर जो है अभी हर्षवर्धन ने जो यहाँ पर भारत का पहला जो न्यूमोकोकल कंजुगेट वैक्सीन है उसको यहाँ पे जो है कह सकते हैं उद्घाटन किया है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि उसका नाम क्या है उस वैक्सीन का। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो इसका जो सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, यहाँ पर जो है न्यूमोसील यहाँ पर जो है सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। As North India braces for serves severe cold wave, IMD asking people to avoid consumption of dash to protect themselves from hypothermia. यहाँ पे जो है कह सकते हैं जो नॉर्थ इंडिया है, उत्तर भारत है बेसिकली, वहाँ पर जो है अभी शीतलहर चल रही है, तो उसके कारण जो आईएमडी है उन्होंने मना किया है किस चीज़ को यहाँ पर कह सकते हैं कंज्यूम करने से या फिर किस चीज़ को यहाँ पे लेने से मना किया है ताकि हाइपोथर्मिया से बचा जा सके। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए, तो यहाँ पे जो ऑप्शन सही है सी है वो यहाँ पर सही होगा, अल्कोहल यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। What is the issue what issue price is fixed for the gold bond during the subscription period sovereign gold bond scheme 2020 to 2021? तो यहाँ पे बेसिकली जो आपको बताना है कि जो गोल्ड बॉन्ड स्कीम 2020 टू 2021 है उसका यहाँ पर जो कितना फिक्स प्राइस रखा गया है। चार ऑप्शन है, देखते हैं कितने बच्चों का सही आंसर आता है। और इस बेसिकली सारे क्वेश्चन हमने करा रखे हैं, तो आप अगर डेली सेशन देखते होंगे तो आपको लगभग सारे क्वेश्चन का आंसर पता होगा। लेकिन अगर आप डेली अगर आप नहीं देखते तो आपको आंसर जो है बिल्कुल हो सकता है कि आपका आंसर सही हो या फिर गलत भी हो सकता है। लेकिन बहुत सारे बच्चे यहाँ पे डेली जो जुड़ते हैं, यहाँ पे अभी भी जुड़े हुए हैं, तो उनका बहुत सारे का आंसर जो है आ रहा है। चलिए, तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही है, फाइव थाउजेंड पर ग्राम यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, recently the centre has lifted the ban of exports of dash with effect from first January 2021। तो अभी भारत सरकार ने जो है 1 जनवरी 2021 से जो कह सकते हैं बैन लगा हुआ था उसको हटा लिया है। किस पर से? चार ऑप्शन है, आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, ओनियन यानी जो प्याज है उस पर से हटा लिया गया है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, Holy Innocent Day is observed on which day? तो होली इनोसेंट जो है कब मनाया जाता है आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर है ऑप्शन ए होगा, 28 दिसंबर यहाँ पे सही हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, who has signed Tibetan policy and support act stalls China from installing their own Dalai Lama. तो किसने जो है अभी Tibetan policy and support act को अभी साइन किया है, यहाँ पे हस्ताक्षर किया है, ताकि जो चाइना है उसको अपना खुद का दलाई लामा वहां पर बैठाने से जो है वहां पर या फिर इंस्टॉल करने से रोका जा सके। चार ऑप्शन है, किसने साइन किया आपको बताना है। चलिए, तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है डोनाल्ड ट्रंप यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। यूएसए के जो प्रेसिडेंट है अभी डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने किया है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, who among the following has won the Sir Garfield Sobers award for ICC male cricket of decade? तो किसने जो है अभी बेसिकली जो sir Garfield Garfield Sober award है उसको यहाँ पर जो है कह सकते हैं जीता है। चार ऑप्शन है, आपको बताना है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, विराट कोहली यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। In which state new Bhaupur Khurja section is inaugurated. तो यहाँ पे आपको बेसिकली बताना है कि किस जगह पर जो है यहाँ पर जो न्यू भावपुर खुर्जा जो सेक्शन है उसको शुरू किया गया है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो यहाँ पे सही आंसर है ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश यहाँ पे सही हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who among the following has won the player of the century at Globe Soccer Award? तो यहाँ पे जो है किसे जो है ग्लोब सॉकर अवार्ड में प्लेयर ऑफ द सेंचुरी यहाँ पर जो है इसे सम्मानित किया गया है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो यहाँ पे जो ऑप्शन बी है क्रिस्टियानो रोनाल्डो यहाँ पर सही हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। First academic session of IIIT Vadodara international campus was inaugurated in which union territory? तो पहला जो एकेडमिक सेशन है triple IT Vadodara international campus का वो किस यूनियन टेरिटरी में शुरू किया गया है, इनॉग्रेट किया गया है? चलिए तो यहाँ पे ऑप्शन जो ए है वो यहाँ पर सही होगा, दीव यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, which of the following country is developing wooden satellite to prevent space junk? तो कौन सा कंट्री जो है, कौन सा देश जो है अभी वुडन सैटेलाइट जो है बेसिकली बना रहा है ताकि जो जंक है उससे यहाँ पर बचाया जा सके। तो देखते हैं कितने बच्चों का सही आंसर आता है। चलिए तो यहाँ पे जो ऑप्शन बी होगा वो यहाँ पर सही होगा, जापान इसको अभी डेवलप कर रहा है, पहला ये वुडन सैटेलाइट बनाने की। अगला क्वेश्चन यहाँ पे, which state government has borrowed rupees two thousand seven hundred thirty one crore more post ease of doing business reform? तो किस राज्य सरकार ने जो है अभी लगभग 2000 करोड़ यहाँ पर जो है जो है अभी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में बदलाव करने के बाद यहाँ पर कर्ज लिया है। तो आपको बताना है यहाँ पे चार ऑप्शन है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो इसका सही आंसर यहाँ पे है ऑप्शन ए राजस्थान यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, which cities municipal corporation has been has been selected as the best performing civic body in India? तो किस uh, कह सकते हैं शहर के म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को, नगर निकाय को uh, जो है अभी यहाँ पर uh, चुना गया है सबसे अच्छा सिविक बॉडी इंडिया के अंदर।
चलिए, तो इसका जो सही आंसर है बेसिकली आपको बताना है और इसका सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी, ग्रेटर विशाखापट्टनम यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, India's first, uh, India's first pollinator park has been inaugurated in which state? तो भारत का पहला पोलिनेटर पार्क जो है कहां पर बनाया गया आपको बताना है। चार ऑप्शन है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। तो यहाँ पर बेसिकली जितने भी क्वेश्चन है वो क्विज के तौर पे यहाँ पे जो कराए जा रहे हैं और वीकली रिवीजन है, तो इसलिए यहाँ पर जो है रिवीजन सेक्शन है, क्विक क्विज हो रहा है। तो आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट है, अगर जानना है किसी भी डिटेल में, कोई भी क्वेश्चन का डिटेल जानना है, आप हमारा डेली का सेशन जो आता है उसे देख सकते हैं मंडे से सैटरडे वाला। चलिए यहाँ पे बात करते हैं इसके सही आंसर की। तो ऑप्शन यहाँ पर जो है सही हो जाएगा वो होगा ऑप्शन सी, उत्तराखंड यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently Pierre Cardin passed away he was, तो अभी पेरी कार्डिन का निधन हो गया, वे कौन थे आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। सही आंसर जो है बेसिकली मैं बताता चलूं तो ऑप्शन सी यहाँ पर फैशन डिजाइनर सही हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। ISRO is developing which technology for its human space flight mission? तो अभी जो है इसरो कौन सा यहाँ पर कह सकते हैं टेक्नोलॉजी को डेवलप कर रहा है अपने ह्यूमन स्पेस फ्लाइट मिशन के लिए। तो चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आ रहा है और ऑप्शन ए यहाँ पर सही है, ग्रीन प्रोपल्सन यहाँ पे आंसर सही हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who among the following has won the DRDO Scientist of the Year Award? तो किसने जो है अभी DRDO का Scientist of the Year Award जीता है? चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे जो बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है, ऑप्शन बी यहाँ पर सही है, हेमंत कुमार पांडे यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। The first international day of epidemic preparedness day is celebrated on which date? तो यहाँ पे पहला जो कह सकते हैं इंटरनेशनल डे जो मनाया गया, पहला बार एपिडेमिक प्रिपेयर्डनेस डे जो है वो किस दिन मनाया गया आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए, तो यहाँ पे सही आंसर है ऑप्शन ए 27 दिसंबर 2020 सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently AU Small Finance Bank has partnership with which to offer life insurance solution. तो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक ने अभी किसके साथ यहाँ पे साझेदारी किया है ताकि वो लाइफ इंश्योरेंस जो सॉल्यूशन है वो दे सके अपने कस्टमर को। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा option A ICICI Prudential life insurance सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which country will replace the US as the world largest economy by 2028? तो कौन सा देश जो है वो यूएस को रिप्लेस कर देगा जो वर्ल्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी है 2028 तक। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, कौन सा देश बनने वाला है सबसे बड़ा इकोनॉमी 2028 में आपको बताना है। जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे जो ऑप्शन हो जाएगा, यहाँ पर बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो गया है, ज्यादातर बच्चे का आंसर यहाँ पे सही आ रहा है, बिल्कुल आपका आंसर सही है, ऑप्शन बी यहाँ पर चाइना बिल्कुल सही हो जाएगा। बात करते हैं ऑप्शन अगले क्वेश्चन की। India will carry out Sky Rose war game with. तो यहाँ पे जो है भारत अभी एक एक्सरसाइज करने वाला है, स्काई रोज वार गेम किसके साथ करेगा ये आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी फ्रांस, यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। New government tool room and training centre will be established in different part of which state to impart training in different skill. तो यहाँ पे new government tool room and training centre जो अभी क्या स्थापित किया जाने वाला है किस राज्य के अलग अलग हिस्सों में, ताकि जो डिफरेंट स्किल है उसकी ट्रेनिंग दिया जा सके। तो आपको बताना है किस राज्य में होगा, आपको चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, यहाँ पे सही आंसर है ऑप्शन बी कर्नाटका, बिल्कुल सही आंसर है। तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन जो आ गया है, which bank has collaborated with Google Pay to offer FASTag. तो किस बैंक ने अभी गूगल पे के साथ साझेदारी किया है ताकि यहाँ पर फास्टैग जो है उसको दिया जा सके। चार ऑप्शन है और यहाँ पे सही आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन बी आईसीआईसीआई बैंक, यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, which state has been declared as disturbed area for six more month. तो किस राज्य को अभी छह और महीनों के लिए डिस्टर्ब एरिया घोषित कर दिया गया है।
तो सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे आपका जो बी है नागालैंड सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। In which state new Bhaupur Khurja section is inaugurated. ये क्वेश्चन अभी हमने थोड़ी देर पहले आपसे कराया था। देखते हैं कितने बच्चे उस क्वेश्चन को ध्यान से देखे थे, कितने बच्चों को आंसर याद है। इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं कितने बच्चे सही आंसर कर पाते हैं। तो अभी तुरंत मैंने इस क्वेश्चन को कराया था कुछ लगभग दो कह सकते हैं दस क्वेश्चन के पहले, और कितने बच्चे एक्टिव थे बिल्कुल यहाँ पे चेक हो जाएगा। कितने बच्चों को आंसर पता है, जल्दी से अपना आंसर सभी बच्चे कमेंट करें जितने बच्चे अभी सेशन को देख रहे हैं। चेक करते हैं कितने बच्चों का यहाँ पे आंसर सही आता है, कितने बच्चे जो है एक्टिवली यहाँ पर चेक अपना आंसर यहाँ पे जो कह सकते हैं अपने क्वेश्चन को यहाँ पे देख रहे हैं। चलिए, तो बहुत सारे बच्चों का आंसर तो आ रहा है और इस सेशन के अभी तुरंत हमने जो है लगभग यहाँ पर जो है दस क्वेश्चन के पहले इसी क्वेश्चन का आंसर आपको बताया था और बिल्कुल आप पार्टिसिपेट करिए। देखते हैं कितने बच्चों का आंसर यहाँ पर जो है सही आंसर निकल के आता है, कितने बच्चे एक्टिवली यहाँ पर देख रहे थे। एक बच्चा जो है यहाँ पर बार बार अलग अलग कमेंट कर रहा है एक ही क्वेश्चन का, बिल्कुल उसको ब्लॉक कर दिया जाएगा और आगे से कोई भी कमेंट जो है अगर आप करेंगे तो बिल्कुल आपका पिक भी नहीं किया जाएगा कभी भी। तो बिल्कुल आप ऐसा ना करें, अपना आंसर एक ही क्वेश्चन का आंसर दस बार ना करें अलग अलग ऑप्शन से। चलिए, तो यहाँ पे जो ऑप्शन ए है ये यहाँ पर सही था, तो बहुत सारे बच्चों ने सही दिया है, कुछ बच्चों का आंसर यहाँ पे गलत है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which bank has launch the digital lending platform to allow get loan digital way. तो किस बैंक ने जो है यहाँ पर डिजिटल लेंडिंग प्लेटफॉर्म को अभी शुरू किया है ताकि जो डिजिटल वे में जो लोन है उसको दिया जा सके। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा बिल्कुल सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। In the in the twelfth edition of the World Economic League table 2021 India ranked at which place. तो यहाँ पे जो है बारहवां अभी संस्करण आया है वर्ल्ड इकोनॉमिक लीग टेबल 2021 का, भारत का कौन सा रैंक है आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए, तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है सिक्स यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which bank has introduced its positive pay system to make cheque payment secure. तो किस बैंक ने अभी शुरू किया है positive pay system cheque payment को सिक्योर बनाने के लिए, सेफ बनाने के लिए। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए यहाँ पे ऑप्शन डी जिन बच्चों ने किया बिल्कुल आपका आंसर सही है। यहाँ पर जो ऑप्शन डी होगा वो बिल्कुल सही हो जाता है। तो यहाँ पे एसबीआई सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Nuclear fusion plant aim to commercialize nuclear fusion for power production by which year? तो न्यूक्लियर फ्यूजन प्लांट जो है अभी न्यूक्लियर फ्यूजन को कॉमर्शलाइज करने की सोच रही है ताकि जो पावर प्रोडक्शन है वो इससे किया जा सके। कौन से साल तक आपको बताना है। चार ऑप्शन है, जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो ऑप्शन ए जिन बच्चों ने दिया बिल्कुल आपका आंसर सही है। ट्वेंटी थर्टी फाइव यानी कि 2035 यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who has engraved his name on MCG honours board? तो किसने जो है अपना नाम जो है एमसी, एमसीजी ऑनर बोर्ड में अभी आ, कह सकते हैं दर्ज करवाया है या फिर शामिल किया गया है। चार ऑप्शन है, जल्दी से फटाफट से जितने बचे अपना आंसर करते जाएं, अपना आंसर देते जाएं, जो भी आपको आंसर सही लग रहा हो। चलिए तो ऑप्शन यहाँ पर बी जिन लोगों ने दिया है बिल्कुल आपका सही है, अजिंक्य रहाणे जो है यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। India has ordered 1580 artillery guns from which country? तो यहाँ पे भारत ने 1580 आर्टिलरी गन का ऑर्डर जो है किस देश को दिया है? चलिए तो यहाँ पे जो सही आंसर है ऑप्शन ए है इजराइल, यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which country signed an agreement on free trade with Vietnam? तो किसने जो है अभी वियतनाम के साथ फ्री ट्रेड पे जो है कह सकते हैं अभी साइन किया है एग्रीमेंट पे। चलिए तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी है यूनाइटेड किंगडम, यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। How many state has conducted a dry run corona virus vaccine? तो कितने आ, कह सकते हैं यहाँ पर आ, जो राज्य है उन्होंने जो है ड्राई रन कोरोना वैक्सीन जो है उसको अभी टेस्ट किया है। चार ऑप्शन है, फटाफट से अपना आंसर कमेंट करते जाएं, देखते हैं कितने बच्चों का सही आंसर आता है। जो भी आपको आंसर सही लग रहा हो, जो भी आपको आंसर पता हो, बिल्कुल अपना आंसर कमेंट कर सकते हैं। चलिए तो यहाँ पे जो ऑप्शन बी जिन लोगों ने किया है फोर यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगर आप Indian army, navy, airforce, banking, SSC, railway, UPSC, PSC या फिर किसी भी डिफेंस जॉब की तैयारी करना चाहते हैं, आप अनअकैडमी के साथ जुड़ करके अपनी तैयारी कर सकते हैं। जब भी आप अनअकैडमी में Subscription लें, DRS10 कोड का यूज जरूर करें। 10% का डिस्काउंट आपको यहाँ पर मिल जाएगा इस कोड को यूज करने पे, कोई भी Subscription लेने पे। जितने भी बच्चे यहाँ पर जुड़े सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो इस सेशन को जरूर से लाइक कर दें और वीडियो को अगर आपने शेयर नहीं किया तो शेयर भी करते जाएं, अपने जितने भी ग्रुप्स हैं उसमें शेयर कर सकते हैं ताकि आपके और भी फ्रेंड जुड़ करके बहुत सारा इन्फॉर्मेशन, बहुत सारा नॉलेज ले सके।
और अगर आप यहाँ पर जो है अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, ताकि आपको जो शाम को आठ बजे जो करंट अफेयर क्विज में लेकर के आता हूँ हर शाम आठ बजे, वो आप अगर मिस नहीं करना चाहते तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर ले, और ताकि आपको जो यहाँ पे करंट अफेयर जो क्विज है वहाँ पर खेल के साथ बहुत सारा नॉलेज, बहुत सारा ज्ञान मिलते जाता है क्विज के तौर पे करंट अफेयर के, तो आप उसे मिस नहीं करना चाहते तो आप जो है यहाँ पर जुड़ सकते हैं हमारे साथ। और बेसिकली अगर आप वीडियो को अगर अभी तक लाइक नहीं किया तो आप जो है बिल्कुल आप वीडियो को लाइक जरूर से करें। और फिर से हम कल शाम आठ बजे आपको मिलेंगे बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे नॉलेज, बहुत सारे ज्ञान के साथ में। तब तक के लिए जितने भी लोग यहाँ पर जुड़े सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और यहाँ पे बेसिकली कल हम फिर से शाम के आठ बजे मिलेंगे। तो जितने भी लोग यहाँ पे जुड़े सभी को धन्यवाद। और इसके अलावा जय हिंद, जय भारत।